दोस्तों, आपने कई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पीओ को देखा होगा कि उनकी होम टाउन रहती है दिल्ली में और वो उनकी पोस्टिंग रहती है चेन्नई में। तो ऐसा क्यों होता है, क्यों उन्हें इतने दूर भेज दिया जाता है? Circle का क्या कॉन्सेप्ट होता है SBI में? जैसा कि आपको पता है कि टोटल 17 सर्कल्स में ऑल ओवर इंडिया में जोन्स डिवाइडेड है एंड उसके अकॉर्डिंग ही आपकी अलॉटमेंट होती है एंड उसके बाद जो पोस्टिंग आपकी होगी उसी Circle में होती है। Circle से क्या एक Circle से दूसरे Circle में जाया जा सकता है? First Posting कहाँ होगी, होम पोस्टिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी, Transfer की क्या पॉलिसी रहती है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रकाश और आप देख रहे हैं Job University. इस वीडियो में हम देखेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में Transfer की क्या पॉलिसी है। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर देना, ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली मिलती रहे। ऑल ओवर इंडिया में SBI के जितने भी बैंक्स हैं उन्हें सर्कल्स में बांटा गया है, जैसे कि Bangalore circle, Delhi circle, Chennai circle, Ahmedabad circle. And आपसे प्रेफरेंस मांगा जाता है, मेंस के बाद आपसे प्रेफरेंस मांगा जाएगा कि आप कौन से Circle में आप पोस्टिंग चाहते हो। एंड ये जो Circle की अलॉटमेंट होती है ये एक्चुअली फाइनल जब आपकी जिस दिन रिजल्ट आएगी उसी दिन आपका Circle में अलॉटमेंट हो जाता है। यहाँ आप देख सकते हो जो प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर है उसमें मेंशन किया हुआ है कि, कि कौन सी Circle अलॉट हुई है। SBI में टोटल 17 सर्कल्स हैं एंड कौन सी Circle में आपकी पोस्टिंग मिलेगी ये एक्चुअली डिपेंड करता है कि किसी पर्टिकुलर Circle में कितनी वैकेंसीज है, आपका प्रेफरेंस क्या है एंड आपके मेंस प्लस इंटरव्यू में आपका जो टोटल मार्क्स है वो कितना है। इन सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेगी। यहाँ पे गर्ल्स को प्रेफरेंस दिया जाता है। जैसे कि नॉर्मली क्या होता है कि गर्ल्स की पोस्टिंग अगर किसी अगर कोई गर्ल सपोज कि दिल्ली में रहती है एंड उसकी पोस्टिंग चेन्नई कर दी जाए या किसी चेन्नई के किसी या तमिलनाडु के किसी गांव वगैरह में पोस्टिंग कर दी जाए, तो ये देखा गया है कि वो फिर रिजाइन कर देती है क्योंकि फैमिली से बहुत ज़्यादा दूर नहीं रहना चाहती है, क्योंकि सेफ्टी भी की भी इशू हो जाती है। तो इसलिए नॉर्मली गर्ल्स को प्रेफरेंस दिया जाता है। कोशिश यही की जाती है कि जो उनका फर्स्ट प्रेफरेंस रहेगा Circle का वो दिया जाए एंड या तो उनको होम पोस्टिंग मिल जाए या फिर उनके होम टाउन से नियरेस्ट यानी कि 100-200 किलोमीटर में जो बैंक जहां पे वैकेंसी है वहां उनकी पोस्टिंग कर दी जाए। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के साथ भी ऐसा ही होता है, उनकी जो भी प्रेफरेंस रहती है वही उन्हें दिया जाता है। लेकिन अगर बॉयज़ की बात करें तो पार्टिकुलरली बॉयज़ की Transfer कहीं भी हो सकती है, आपको ऑल ओवर इंडिया में कोई भी Circle मिल सकती है एंड आपको वहां पे जाना पड़ेगा। जो आपकी प्रेफरेंस रहेगी उसके ऊपर, जैसे कि मैंने बताया कि दो तीन फैक्टर्स है उनके ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन ऐसा कई बार देखा भी गया है कि मार्क्स भी अगर किसी पर्सन के अच्छे हैं लेकिन फिर भी उन्हें जो उनकी जो प्रेफरेंस उन्होंने मांगा था वो उन्हें नहीं मिली। तो अगर आप लड़के हो तो आप टेंशन फ्री रहो, ऑल ओवर इंडिया में आपकी पोस्टिंग SBI में कहीं भी हो सकती है।
बहुत सारे ऐसे सर्कल्स हैं जहां ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी है एंड कुछ कुछ सर्कल्स ऐसे हैं जहां बहुत ज़्यादा सरप्लस है, यानी कि मैन पावर बहुत ज़्यादा है। तो जो डेफिसिट सर जो डेफिसिट सर्कल्स हैं उनमें Ahmedabad, Chennai, Bangalore and north east की जो रीजन है वो प्राइमरी आती है। एंड सरप्लस सर्कल में आपकी दिल्ली, लखनऊ, चंडीगढ़ एंड वेस्ट बंगाल, क्योंकि आपको पता है कि जो मैक्सिमम गवर्नमेंट जॉब्स वगैरह की या बैंक्स की प्रिपरेशन करते हो मोस्टली नॉर्थ के ही लोग रहते हैं, तो इसलिए यहाँ पे ये जो सारे सर्कल्स हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैन पावर है। अब अगर बहुत लोगों के साथ क्या होता है कि अगर उनकी होम टाउन दिल्ली है, जैसे सपोज आपकी होम टाउन दिल्ली है और आपके जो मार्क्स हैं आपको पता है कि एवरेज आप स्कोर करने वाले हो, और उस समय अगर आप दिल्ली सर्कल अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस दे देते हो तो जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ ऑलरेडी सरप्लस है, तो वो फिर आपकी सेकंड थर्ड प्रेफरेंस नहीं देते हैं, सीधा आपको जो डेफिसिट सर्कल है वहां भेज देते हैं। तो कई बार इसलिए आपने देखा होगा कि किसी पर्सन की अगर दिल्ली पोस्टिंग है, दिल्ली होम टाउन है, तो उसकी पोस्टिंग चेन्नई मिल जाती है। एक सर्कल अगर आपको अलॉट हो गई तो वहां पे एटलीस्ट जब तक आप स्केल फाइव तक पहुंचते हो, यानी कि एजीएम लेवल तक जब तक आप पहुंचोगे तब तक वहां पे आपको उसी सर्कल में रहना होता है। यहाँ Transfer भी होती है, यानी कि इंटर सर्कल भी आप की Transfer होती है एक सर्कल से दूसरे सर्कल में, लेकिन उसमें भी बहुत लंबा प्रोसेस रहता है, उसके लिए भी आपको three to four years wait करना पड़ता है, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि आपकी Transfer हो जाएगी, क्योंकि यहाँ भी अगेन सीनियरिटी के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसलिए आप जब भी सर्कल की प्रेफरेंस आपसे मांगी जाएगी तो आप हमेशा वो लोकेशन भरना जो आपके होम से नियर हो एंड सरप्लस ना हो, यानी कि वो जो सर्कल रहेगी वहां पे वैकेंसी रहनी चाहिए एंड आपके होम से नियर रहनी चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर आप एक सर्कल से दूसरे सर्कल में जाना चाहते हो, Transfer लेना चाहते हो, तो फिर यहाँ पे उसकी क्या पॉलिसी रहेगी। सबसे पहले तो स्पाउस ग्राउंड के बेसिस पे ये किया जा सकता है कि अगर सपोज कि आपकी वाइफ या हस्बैंड किसी स्टेट गवर्नमेंट जॉब में है, तो फिर ये हो सकता है कि आपको अपने सर्कल, आपकी जहां पोस्टिंग रहेगी वहां से आपका जो भी प्रेफरेंस रहेगा, यानी कि जिस सर्कल में आप जाना चाहते हो वहां आपकी पोस्टिंग कर दी जाए। एक और कंडीशन ये होती है कि अगर आप SBI में वर्क कर रहे हो एंड आपकी आपकी स्पाउस भी SBI में वर्क कर रही है लेकिन वो किसी और सर्कल में है, तो फिर यहाँ पे मैनेजमेंट ये कर सकती है कि या तो आपको उनके उनकी जो भी सर्कल है वहां भेज दें या फिर उन्हें आपके सर्कल में प्लेस कर दिया जाए। इसके बाद कई बार ऐसा होता है कि सपोज किसी साउथ वाले पर्सन को अगर दिल्ली सर्कल मिल गया या नॉर्थ सर्कल मिल गई एंड आप नॉर्थ में रहने वाले हो एंड आपको साउथ की कोई चेन्नई सपोज या बेंगलोर सर्कल मिल गई, तो फिर आप अपने आपस में स्वैप कर सकते हो एंड ये स्वैप कभी भी किया जा सकता है, यानी कि इवन तीन साल के पहले भी आप अगर ये अपना म्यूचुअल Transfer करना चाहते हो, स्वैप करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। एटलीस्ट टू इयर्स वर्क करने के बाद आप किसी भी दूसरे Circle में अप्लाई कर सकते हो Transfer के लिए। लेकिन अगेन ये जो लिस्ट होती है ये बहुत बड़ी रहती है, बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया होता है दूसरे Circle में Transfer के लिए, एंड इसलिए यहाँ आपको चार से पाँच साल लग सकता है, हो सकता है बहुत ज़्यादा टाइम भी लग जाए एंड आपकी Transfer ना हो, क्योंकि ये again number of vacancy and seniority के ऊपर भी डिपेंड करता है। हर साल लगभग 15 की लिस्ट रहती है, यानी कि 15 लोग ऐसे होते हैं जिन्हें एक Circle से दूसरे Circle में Transfer किया जाता है। अगर इनिशियल लेवल यानी कि पीओ लेवल की बात करें तो जब आप स्टेट बैंक में एज प्रोबेशनरी ऑफिसर ज्वाइन करोगे तो आपकी टू इयर्स की ट्रेनिंग रहेगी एंड ये प्रोबेशन पीरियड रहता है। तो यहाँ पे फर्स्ट सिक्स मंथ्स आप किसी एक पर्टिकुलर ब्रांच में पोस्टेड रहोगे एंड इसके सिक्स मंथ्स कंप्लीट होने के बाद फिर आपकी Transfer हो जाएगी, किसी और ब्रांच में आपकी पोस्टिंग होगी, वहां आप सिक्स मंथ्स वर्क करोगे, काम सीखोगे एंड इसके बाद जहां आपकी पोस्टिंग होगी वहां आप लगभग वन ईयर रहोगे। एंड जब आपकी कंफर्मेशन हो जाएगी इसके बाद जो आपकी पोस्टिंग रहेगी ये आपकी परमानेंट पोस्टिंग रहेगी। परमानेंट यानी कि at least three to four years आप उस पर्टिकुलर बैंक में रहोगे। दोस्तों ये थी एक SBI PO की Transfer policy. इससे जुड़ा अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो और इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। Thank you.